रादे रादे दोस्तों मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में आज हम सेयर करेंगे आपके साथ दाल की चोखा की रेसिपी मसूर दाल की चोखा बनाएंगे बहुत जादा टेस्टी क्या कहां आपने कभी ट्राइ नहीं किया तो एक वर जरू ट्राइग है तो चलिए हम बनाते हैं मसूर दाल की चोखा इसके लिए सबसे पहले यहां पर एक कब से थोड़ा सा कम मसूर की दाल ले लिए हैं इसे लाल डाल भी कहते है anyways yas و Hoş और इसमें डाल डाल देंगे, साथ में पानी डाल दीजे, जितना डाल लीजेगा उसके डबल पानी आपको डालना है, और यहां पे हम पानी डाल दिये हैं, आधी छोटी चमच हल्दी पॉरर डाल देंगे, नमक डाल देंगे, यहीं पे टेस्ट के अनुसार और ढग के हम इस 60% यह पक चुका है धक के थोड़ी दिर और हम इसे पकाएंगे ना तो यह पानी जो है न वो भी सूख जाएगा और दाल जो थोरा सा कचा है वो भी पक जाएगा तो यहां पे 2-3 मिनट के लिए धक के पकाए हैं और आप देख सकते हैं दाल बहुत अच्छे से पक चुका है तो बस दाल को अच्छे से पका लेना है भले ही जितना टाइम लगे और अब हम इसे मैस कर लेंगे जैसे चोखा भरता होता है वैसे आपको इसे मिला लेना है और उसके बाद इसमें एक बहुत ही अच्छा टेस्टी साथ तरका लगाएंगे तो इसे साइड में रख देते ह तरके पैन में डालेंगे तेल तो हम आज सरसो तेल ले रहे सरसो तिल में तरका लगाईएगा और एक चोटी चमच अजमाइन डाले हैं आप अजमाइन के जग़ा पे काला सरसो या फिर जीरा भी डाल सकते हैं जब भून जागा तो एक मीडियम साइज के प्याज को मिहीन चुप करने में डाले हैं करके लरी मिरी खेत साला सरसमध में अभी रहुदा हैं जब तक ब Reverme का ब्रांव दोंखेंडे साला सब्सक्रामइन कर्णे मातफ़ा है दो जब प्याज का विर्यों जब अगा है तो लाल मिर तोर्क यसस कर सकते हैं यहाँ पे तरका तयार हो गया ह गैस को बंद कर देंगे और इस तरके को डाल देंगे चोखा में तो बस इस तरके को डाल के अच्छे से मिला लेना है वैसे आप चाहे तो बिना तरके के भी चोखा बना सकते हैं बस प्याज कट करके हरी मिर्ची कट करके उपर से इसमें मिला लीजे और बस सरसोतिल कच्छा ठोरा सा डाल दीजुए का चोखा तैयार हो जाएगा हम यह फिर तोरा थोरा सा इस स्पेसल तरीके से चोखा को बनाए हैं जिसी का टेस्ट डबल हो जाएगा और हां धनिया का फट्र जरूर मिलाईएगा धेड़ सारा अच्छे से मिक्स कर लीजी और मसूर दाल का चोखा बन अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजेगा विलकाप बटन प्रेस कर लिजेगा ताकि मेरा हर वीडियो अपके पास पहुंशे के वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजे सेरकीची कमेंट कीजेज़ अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें बताते जाईएगा ताकि हम उसे सुधार सके Thank you, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ